Hello friends, आज हमारे पास OnePlus Nord C E two Android तेरह वर्जन का एक गूगल अकाउंट लॉक रिमूव या डिलीट करने के लिए आया है। तो बिना कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर बॉक्स के ही हम लोग OnePlus Nord C E two का गूगल अकाउंट डिलीट करेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लेना, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में आ, मैं एक नया ट्रिक्स आजमाया हूँ और ये LATEST SECURITY पे है, टॉकबैक मेथड पे काम नहीं करता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है और इसी प्रोसेस को यूज़ करके आप कोई भी वन प्लस मोबाइल का गूगल अकाउंट लॉक bypass कर पाएंगे बहुत ही आसानी से, बिना कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर बॉक्स के, ठीक है। तो यह डोंट कॉपी, और देख सकते हैं ये verifying your account, Google account मांग रहा है, जो कि हम लोगों को याद नहीं है। तो हम लोगों को सिंपली आपको आ, बैक आ जाना है। बैक आपको आना है कहाँ पे, कनेक्ट टू वाईफाई पे, ठीक है। यहाँ पे कनेक्ट टू वाईफाई, तो जो भी वाईफाई कनेक्ट होगा उसके आई आई बटन पे टैप करके शेयर पे जाना है। उसके बाद नियर बाई और नीचे टर्न ऑन है उसमें टैप करना है और एकदम नीचे नीड हेल्पिंग शेयरिंग, और उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट्स आएगा, थ्री डॉट्स पे टैप करके आपको शेयर आर्टिकल पे टैप करना है, ओके। तो अभी मैसेजेस सिलेक्ट करना है और न्यू मैसेज सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पे कोई भी नंबर डाल दीजिए वन टू वन और सिलेक्ट कर दीजिए। यहाँ पे कुछ मैसेज लिखा होगा पहले से ही, डिलीट कर दीजिए उसको। और यहाँ पे टाइप कीजिए W W dot YouTube dot com और सेंड कर दीजिए इस एसएमएस को। और यहाँ पे टैप करना है आपको, दोबारा से यहाँ पे टैप करना होगा, तब जाके यूट्यूब ओपन हो जाएगा। तो अभी आपको यहाँ एलो करना है और सेटिंग्स, उसके बाद history and privacy, YouTube terms of service. तो यहाँ पे नीचे यूज़ विदाउट एन अकाउंट करना है, कंटिन्यू करना है, एलो कर देना है। यहाँ पे टैप करना है, करने के बाद V N ROM bypass A P K, पहले वेबसाइट पे जाना है। जाने के बाद आपको सेटिंग्स के आगे ओपन लिखा होगा, वहाँ पे टैप करके इधर सेटिंग्स पे चले जाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अबाउट डिवाइस पे दिखाते हैं OnePlus Nord CE 2 और इसका एंड्रॉयड वर्जन 13 है, ऑक्सीजन OS 13 है। तो बहुत ही आसानी से bypass करेंगे इसको, कोई नहीं। आपको इधर दिखाते हैं, ऊपर आपको मिलेगा home screen and lock screen, ठीक है। इसमें टैप कर दीजिए। करने के बाद होम स्क्रीन लेआउट यहाँ पे टैप करना है। अभी तो वन प्लस यहाँ पे आपको क्लोन फ़ोन दिखेगा, क्लोन फ़ोन, इसमें टैप करना है। करने के बाद इस मोबाइल को न्यू डिवाइस करना है, एलो ये सब कर देना है जो भी मांगता है। और अभी आपको एक नया मोबाइल, कोई दूसरा मोबाइल चाहिए, आ, उस मोबाइल पे आपको क्रोम ब्राउज़र पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पे आपको चार्ज करना है ओप्पो क्लोन फ़ोन APK, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ऑलरेडी चार्ज करके रखा है ओप्पो क्लोन फ़ोन APK। तो इस फ़ोन को आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना है टैप करके, तो प्ले स्टोर में चला जाएगा डायरेक्ट। यहाँ पे आप इसको मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, इसको ओपन कर देते हैं। ओपन करने के बाद स्टार्ट माइग्रेशन ओके कर देते हैं। कुछ एलो मांगेगा, एलो करने के बाद यहाँ पे क्यूआर स्कैनर आ जाएगा, तो हम लोग स्कैन कर देंगे। और इस दूसरे मोबाइल पे ओके करना है। करने के बाद स्टार्ट माइग्रेशन कर देना है, ठीक है। और आपको बताते हैं, अगर आपके पास डायरेक्ट आ जाता है तो कर लीजिए, नहीं तो एक बार मोबाइल को हार्ड रीसेट करके दोबारा से ट्राई कर लेना, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं उल्टा पुल्टा इसमें काम करते हैं। तो यहाँ पे डन कर दीजिए और इस मोबाइल का काम अभी हो गया, इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पे डन कर दीजिए आप, डन, ओके। तो बटन, तो स्किप और यहाँ पे गेट स्टार्टेड। तो हम लोगों ने बिना कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर बॉक्स के ही इस मोबाइल को bypass कर दिया। वीडियो देखने के लिए आपको शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।